आज हम बात करेंगे कि importance of N C E R T books for U P S C and state P S C exam. Hello everyone, I am Anju Kumari, a career psychologist of Yojna I A S. आज हम बात करेंगे कि importance of N C E R T books for U P S C and state P S C exam. U P S C का एग्ज़ाम और State P S C के एग्ज़ाम के लिए N C E R T का बुक कितना Important है, ठीक है। सबसे पहले आप शुरुआत कीजिए सिक्स टू लेकर ट्वेल्व तक की N C E R T का बुक। N C E R T का book social science, history, polity, geography, economics, environment, science, science का भी जितने भी N C E R T का बुक है सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक, आप पहले उसको कंप्लीट कीजिए। अब आपके दिमाग में ये आएगा कि अब मैं तो ग्रेजुएट हो चुका हूँ या ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर में हूँ, B A first year, second year में हूँ, थर्ड ईयर में हूँ, या तो ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया है, तो मैं सिक्स क्लास का बुक क्यों पढ़ूँ। हो जाता है ना, इंसान के ईगो पे आ जाता है कि मैं ग्रेजुएट हो चुका हूँ फिर भी मुझे सिक्स क्लास का बुक पढ़ने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ आपको इसलिए पढ़ना है क्योंकि आपको यू पी एस सी का एग्ज़ाम क्रैक करना है, स्टेट पी सी एस का एग्ज़ाम क्रैक करना है, और उसके लिए N C E R T का बुक आपका यू पी एस सी का सिलेबस का एक बेस माना जाता है। आप जो भी N C E R T का में जो भी सिलेबस दिया हुआ है वो आपको बेस मजबूत करेगा और उसी टॉपिक को, उसी चैप्टर, उसी पर्टिकुलर टॉपिक को हम और एक्सपेंड करके उसी टॉपिक को हम एडवांस रूप में और भी यू पी एस सी के लेवल तक हम तैयारी करते हैं। तो यहाँ बात ये आती है कि जब तक आपका बेस कंप्लीट नहीं होगा, और बेस कैसे कंप्लीट होगा, N C E R T का बुक पढ़ेंगे, ठीक है, तब तक आपका एडवांस नहीं समझ पाएंगे आप, तब तक आपको एडवांस समझने में प्रॉब्लम होगी एडवांस लेवल का। इसलिए वो ईगो को साइड में रखिए और अभी से सिक्स टू लेकर ट्वेल्व तक का सारा जितने भी N C E R T का बुक है आप लेकर आइए और पहले उसको कंप्लीट कीजिए, ठीक है। इतना ही नहीं, कंप्लीट इन the sense केवल आपको पढ़ना ही नहीं है, ठीक है, आपको NCERT का बुक पढ़ने के साथ साथ, जैसे कि एक टॉप चैप्टर कंप्लीट हो जाता है, सिक्स क्लास का NCERT आपने पढ़ा, एक चैप्टर कंप्लीट हो गया, चैप्टर के लास्ट में दिया रहता है उस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर, आप क्वेश्चन आंसर को भी सॉल्व कीजिए। ठीक है, और जो भी आप चैप्टर में पढ़ रहे हैं, कोई भी की पॉइंट हो, आप उसको अंडरलाइन कीजिए, एक शॉर्ट नोट बनाइए, या तो आप उसी पॉइंट को बुक में भी उससे रिलेटेड और भी पॉइंट आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं, न्यूज़पेपर में जो भी आ रहा है उसको आप लिखकर आ, उसमें नोट डाउन कर सकते हैं। ठीक है, yojna ias में yojna ias में यहाँ हम NCERT के अलग क्लास करवाते हैं। हमारा मेन मकसद ये है NCERT का अलग क्लास करवाने का कि कुछ बच्चे का बेसिक कंप्लीट नहीं होता है और वो एडवांस का एडवांस लेवल का जब क्लास में पढ़ाई होने लगती है तो उनको समझने में प्रॉब्लम आती है, तो उनको बेसिक कवर करने के लिए हम NCERT का क्लास लगवाते हैं। NCERT का क्लास, इसकी टाइमिंग है Monday to Friday five thirty five five thirty five P M to seven P M. आप यहाँ इस बैच में ज्वाइन करके अपना NCERT का जो भी सिलेबस है आप कवर कर सकते हैं। अब बात यहाँ आती है कि आप NCERT को कैसे और इनरिच कैसे करें। ठीक है, तो जैसे कि आप NCERT में कुछ भी पढ़ रहे हैं, कुछ भी वैसा पॉइंट पढ़ रहे हैं, किसी पर्सन के बारे में पढ़ रहे हैं, जैसे आपने हिस्ट्री पढ़ा, हिस्ट्री में राजा राम मोहन राय के बारे में पढ़ा, हिस्ट्री में महात्मा गांधी के बारे में पढ़ा, रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में पढ़ा, भारत छोड़ो आंदोलन पढ़ा, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पढ़ा, ठीक है, अकबर के बारे में पढ़ा, तो जो भी आप पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में पढ़ रहे हैं उनसे रिलेटेड और भी जानकारी आप इंटरनेट के थ्रू इकट्ठा कर सकते हैं और उसको आप एक नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, वहाँ से आपका NCERT आपको इनरिच होगा। आप केवल NCERT नहीं पढ़ रहे हैं, उससे रिलेटेड अपने लेवल को और भी आगे बढ़ा रहे हैं, जो कि आपके पॉइंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत Important हो जाता है। जैसे आपके NCERT पॉलिटी का बुक पढ़ा NCERT में, उसमें किसी आर्टिकल से रिलेटेड कुछ आपने पढ़ा, आर्टिकल इक्कीस पढ़ा, चौदह, बाईस, तेईस, जो भी आर्टिकल आपने पढ़ा, प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ा, fundamental right, fundamental duty, D P S P, directive principle of state policy, prime minister, जो भी आपने वहाँ से पढ़ा उसको आप और इनरिच कर सकते हो। वहाँ आपको एक दो लाइन में हो सकता है चीज़ें समझाई गई हो, हो सकता है चार पांच लाइन में समझाई गई हो, लेकिन आप उसको इनरिच करने के लिए और भी ज़्यादा बेहतर अपने नॉलेज को बढ़ाने के लिए आप उस आर्टिकल से रिलेटेड इंटरनेट से सर्च कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ आप क्लास ज्वाइन कीजिए, क्लास में आपको हर चीज़ बताई जाएगी, उससे रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स होते हैं वो आपको बताया जाएगा। जैसे आप आ, कुछ भी, जैसे ज्योग्राफी में आप पढ़ रहे हो, ज्योग्राफी में आप अर्थ के बारे में पढ़ रहे हैं, मैपिंग के बारे में पढ़ रहे हैं, इंडिया का map, world map, internal structure of the earth पढ़ रहे हैं, क्लाइमेट के बारे में पढ़ रहे हैं, तो आप उसको और भी ज़्यादा इनरिच कर सकते हो। ठीक है, वो कैसे इनरिच कर सकते हो उसके बारे में आप इंटरनेट पे और भी ज़्यादा सर्च कीजिए और न्यूज़पेपर डेली पढ़ पढ़ ही रहे होंगे जब आप यू पी एस सी की तैयारी कर रहे हैं। न्यूज़पेपर में उससे रिलेटेड जो भी पॉइंट आ रहा है उस पॉइंट को आप नोट डाउन, एक जगह नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, इसी तरीके से आप इकोनॉमिक्स का भी एन सी ई आर टी पढ़ सकते हैं। इकोनॉमिक्स में आपका की पॉइंट जो भी है, repo rate, G D P, G N P, N N P, basic है ये तो कीवर्ड्स। आप ये हो सकता है एन सी ई आर टी में, एन सी ई आर टी के बुक में इसके बारे में आपको वन पैराग्राफ, दो पैराग्राफ, टू पैराग्राफ दिया हो, लेकिन इससे रिलेटेड आप इंटरनेट पे सर्च करके यहाँ इस क्लास में आपको हर चीज़ बताई जाएगी, उससे रिलेटेड की पॉइंट बताई जाएगी, उससे रिलेटेड हो सकता है डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है प्रीवियस ईयर्स में। आप अगर प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन देखते हैं तो वहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। अगर आप एन सी ई आर टी कवर कर लेते हैं सिक्स टू ट्वेल्व तक, तो आप ये मानकर चलिए कि आपका थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चन तो कवर हो गया। ठीक है, समझ रहे हैं ना, thirty to forty question, minimum thirty to forty question आपका एन सी ई आर टी से कवर हो जाता है। अगर आप इसके साथ ही एन सी ई आर टी को और भी ज़्यादा इनरिच करके पढ़ रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जैसे आप राजा राम मोहन राय के बारे में पढ़ रहे हो एन सी ई आर टी में, महात्मा गांधी के बारे में पढ़ रहे हो, आर्टिकल फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन या कुछ भी पढ़ रहे हो, उससे रिलेटेड आप पॉइंट इकट्ठा कीजिए इंटरनेट के थ्रू और भी दूसरे सोर्स के थ्रू और भी न्यूज़पेपर के थ्रू, ठीक है, वहाँ से पॉइंट इकट्ठा करके नोट डाउन लिखिए। अगर इन इनरिच NCERT करते हैं तो उससे आपका प्रीलिम्स में marks forty to sixty percent वहाँ से तो आ जाएगा। और जैसे ही आप ये नोट नोट बनाएंगे, दूसरी जगह से सोर्स लेकर अपना एक पर्सनल नोट बनाएंगे और उस नोट को आप रिवीजन भी करते रहिए, ठीक है, रिवीजन भी करते रहिए। इसके साथ ही ये तो आपके प्रीलिम्स का बात हो गया, अब आती है बात आंसर राइटिंग की, ठीक है। तो आंसर राइटिंग के लिए आंसर राइटिंग के लिए आप जैसे ही स्टार्टिंग में, जैसे यहाँ डायरेक्ट बच्चे जो आते हैं डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं UPSC की तैयारी करने के लिए, और वो मेंस का जब क्वेश्चन लिखने की बारी आती है तो उनको प्रॉब्लम होती है। वो बोलते हैं कहाँ से स्टार्ट करें, समझ में नहीं आ रहा है। तो इसके लिए आप NCERT जब पढ़ रहे हैं, सिक्स क्लास का NCERT पढ़ रहे हैं, उसके पीछे एक्सरसाइज क्वेश्चन दिया हुआ रहता है, उस क्वेश्चन का पहले आंसर लिखिए। हो सकता है उस क्वेश्चन का आंसर आपका दो लाइन चार लाइन में हो, चार पांच लाइन में हो, एटलीस्ट आपको आंसर की शुरुआत करने तो आएगी वहाँ से। आप तो ये सीख पाएंगे कि कैसे किसी आंसर का को हम शुरुआत कैसे करें, वो तो आपके अंदर डर नहीं रहेगा ना। वहाँ से आप क्वेश्चन आंसर की शुरुआत कैसे करनी है वो तो आप सीख लेंगे। इसके साथ ही उसका कीवर्ड्स भी आपको याद होगा। इसके अलावा आपकी राइटिंग प्रैक्टिस भी होगी, जो कि आपके मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत Important है। मेंस में आपको G S paper one two three four, इसमें आपको टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन रहते हैं, तीन घंटे में कंप्लीट करने होते हैं। बहुत बच्चे होते हैं जिनको क्वेश्चन का आंसर तो आते रहता है, लेकिन उनके आंसर राइटिंग राइटिंग प्रैक्टिस की वजह से वो क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाते हैं, क्योंकि टाइम कम मिलता है। तो इससे NCERT का पहले से प्रैक्टिस करते रहेंगे आप, स्टार्टिंग से आपकी लिखने की प्रैक्टिस भी रहेगी। इसके साथ ही NCERT का बुक में जितने भी डायग्राम है, पॉलिटी ज्योग्राफी में जितने भी डायग्राम है, वो सारा आप याद कर लीजिए, ठीक है। और उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपको खुद पता चलेगा। जब एक बार आप बुक पढ़ लेंगे, उसके बाद आप प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन देखेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि ये तो मैंने पढ़ा था और यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है।
तो आपको ये दिमाग में नहीं रखना है कि आप ग्रेजुएट हो चुके हो या बीए फर्स्ट ईयर में पढ़ रहे हैं, सेकेंड ईयर में पढ़ रहे हैं या बीटेक किए हुए हैं। इतना हाई क्वालिफिकेशन के साथ हम सिक्स क्लास का बुक क्यों पढ़ें, वो भी यूपीएससी की तैयारी करने के लिए। यूपीएससी की तैयारी तो एक हाई लेवल का एग्ज़ाम है, तो उसके लिए हमें एडवांस पढ़ना होगा। हम सिक्स क्लास का बुक क्यों पढ़ें? तो आपको यहाँ ये बताया जा रहा है कि एडवांस तक आप कैसे पहुँच सकते हो जब तक आ, जब तक कि आपका बेस क्लियर नहीं है, बेस कंप्लीट नहीं है, आप एडवांस तक नहीं पहुँच सकते हैं। हम मानते हैं कि आप स्कूल में पढ़े हैं, हमने भी पढ़ा है, आपने भी पढ़ा होगा, six seven eight nine ten सबों ने पढ़ा होगा। तो एक एक पॉइंट आपको अभी तक याद नहीं है, किसी को याद नहीं रहता है, वो भूलते जाते हैं। अगर आपको याद है एक एक पॉइंट तो ये तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है। हम बात उनके उन स्टूडेंट की कर रहे हैं जो एवरेज स्टूडेंट है और जो जिनको याद नहीं है, ठीक है। तो वो चीज़ को आप साइड में रखिए कि नहीं मैं तो ग्रेजुएट हो चुका हूँ, मैं six seven eight class nine ten का बुक क्यों पढ़ूँ, मुझे नहीं पढ़ना, मैं लक्ष्मीकांत पढ़ूंगा और या हाई लेवल का कुछ भी स्टैंडर्ड बुक पढ़ूंगा, ठीक है। तो जब आपका कम, बेस कंप्लीट नहीं रहेगा, आप हाई लेवल का नहीं पढ़ पाएंगे। पढ़ तो पाएंगे लेकिन समझ नहीं पाएंगे। अगर समझ भी रहे हैं तो लिखने में प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो यहाँ से आप राइटिंग प्रैक्टिस कीजिए, साथ ही डायग्राम का डायग्राम का डायग्राम का भी आप प्रैक्टिस कीजिए। डायग्राम के साथ साथ मैपिंग, ठीक है। ये ये सब जो diagram, mapping, pie chart, data, particular data, ये सब आपके आंसर को इनरिच करता है, ठीक है। तो इसकी प्रैक्टिस सबसे अच्छी प्रैक्टिस होती है एनसीईआरटी पहले कवर कीजिए सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक, उसका हर की पॉइंट नोट डाउन कीजिए। नोट डाउन क्या आपको केवल नोट डाउन ही नहीं करना है, उसको याद भी करना है। हो सके तो आप बुक जहाँ पढ़ रहे हैं वहीं नोट डाउन, पेंसिल से नोट डाउन कर लीजिए, हो और रिवीजन करते टाइम आप वहाँ से रिवीजन कर सकते हैं। इसके साथ ही आप क्वेश्चन भी बनाइए, जब ये आपका कंप्लीट हो जाता है सिक्स टू ट्वेल्व तक का N C E R T, उसके बाद आप U P S C का या कुछ भी State P C S का एग्ज़ाम आप दे रहे हैं तो वहाँ उसके U P S C उनका प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन आप देखिए, प्रीलिम्स का देखिए और मेंस का देखिए, तब आप पाएंगे कि हम कहाँ पहुँचे। N C E R T का कवर करने के बाद हम किस लेवल पे हैं, ठीक है। वहाँ से आप पाएंगे कि डायरेक्ट N C E R T से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। मैं आशा करती हूँ कि आप अच्छा करेंगे, ठीक है। और आप इस बैच में ज्वाइन करें अगर आप N C E R T पढ़ना चाहते हैं तो, आपके लिए ही स्टार्ट किया गया है, आपको कुछ प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि उस वर्ड N C E R T के बुक में भी कुछ टर्मिनोलॉजी ऐसी होती है तो कुछ बच्चे उनको समझ नहीं पाते, उनको थोड़ा मुश्किल होता है समझना। तो यहाँ हम आपको अच्छे, जो मैंने आपको बताया N C E R T को इनरिच करके पढ़ना, ये क्लास में आपको उसी तरीके से पढ़ाई जाएगी।